Good morning and welcome to PW OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs के हमारे आज के इस सेशन में। आज 9 फरवरी 2024 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। यूं तो कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिन पर आज हमारी बातचीत होने वाली है। इन आर्टिकल्स पे ज़रूर से बातचीत करेंगे, लेकिन उसके पहले देखेंगे कि the hindu में फ्रंट पेज पर क्या है। अगर आप the hindu को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एक वाइट पेपर गवर्नमेंट के द्वारा रिलीज किया गया है ऑन इंडियन इकोनॉमी, जहां पे गवर्नमेंट ने ये कहा कि इसके पहले की सरकार के 10 सालों में इंडिया की इकोनॉमी की हालत खस्ता हो गई थी और प्रेजेंट गवर्नमेंट ने आने के बाद इकोनॉमी को क्राइसिस में जाने से बचाया। वहीं जो ऑपोजिशन पार्टी है कांग्रेस, उन्होंने एक बैक, ब्लैक पेपर यहां पर रिलीज किया उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस के ऊपर। तो खैर, ये पॉलिटिकल डिबेट्स के ऊपर बेस्ड एक आर्टिकल आपको बिल्कुल फ्रंट पेज पर मिलेगा, लेकिन फ्रंट पेज को ही आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल मिलता है, and that is about FMR, यानी कि free movement regime. Free movement regime के बारे में वैसे तो एक दफा हमारी बातचीत पहले भी हुई है, लेकिन आज इसे वापस से डिस्कस करते हैं। रीजन बीइंग, आज और पिछले कुछ दिनों में ये मल्टीपल टाइम्स न्यूज में रहा है। जैसे कि अभी अमित शाह जी ने बोला कि म्यांमार के बॉर्डर के ऊपर जो free movement regime 2018 से ही चल रहा है, हम उसे बंद करेंगे। ऐसा करके हम जो अनफेंस्ड बॉर्डर है उसे ज़्यादा सिक्योर बना पाएंगे और जो बहुत बड़ी संख्या में लोग म्यांमार से इंडिया में आते हैं उस पर भी थोड़ी सी रोक लगाई जा सकेगी। इस पूरे डिसीजन को जो मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हैं एन बीरेन सिंह जी, उन्होंने welcome किया और भी कई सारे राज्यों ने इस स्टेप को welcome किया है। इस पूरे आर्टिकल को विस्तार से देखेंगे क्योंकि ये फ्रंट पेज पर भी है, न्यूज़ में भी है, काफ़ी हाईलाइटेड है, तो एक बार फिर से इस पर चर्चा बनती है। उड़ान के बुकलेट्स आप सभी लोगों के लिए अवेलेबल हैं, आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके इस बुकलेट को अवेल कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं अपने आर्टिकल्स पर, और आर्टिकल की शुरुआत वहीं से करेंगे जिस पर अभी हमारी चर्चा हो रही थी, and that is free movement regime. Home ministry ने अभी हाल ही में रिकमेंड किया कि हम इमीडिएट इफेक्ट से जो free movement regime है उसे सस्पेंड कर देते हैं, जो इंडिया और म्यांमार के बॉर्डर पर है। एम ये रहेगा कि हम अपनी इंटरनल सिक्योरिटी को और बेहतर बना सकें, ताकि डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर इंडिया का, स्पेसिफिकली नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का, जो म्यांमार को बॉर्डर करता है, वो बदले ना, अपनी नेचुरल कोर्स को मेंटेन रखे। ध्यान दीजिए, ये हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, आप मैप को यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पर ये अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ आसाम है जो बॉर्डर शेयर नहीं करता है म्यांमार के साथ, पर दैट्स नागालैंड जो बॉर्डर शेयर कर रहा है, ये मणिपुर है और यहाँ पर मिजोरम है। तो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये चार राज्य हैं जो म्यांमार के साथ अपना बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। और ये रेड कलर में जो हाईलाइटेड लाइन है ये म्यांमार का बॉर्डर है। इस साल की जनवरी में भारत सरकार ने एक टेंडर प्रोसेस शुरू किया था, जहां पे ये बोला गया था कि हम लोग एक advance smart fencing system develop करेंगे इस पूरे बॉर्डर पर, ताकि जो लोग इलीगल तरीके से इंडिया में आ जाते हैं हम उन्हें रोक पाएं। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह ने अर्ज किया था, रिक्वेस्ट करी थी कि हमें एफएमआर को कर्व करना चाहिए, इससे जो इलीगल इमिग्रेशन है वो रुकेगा और बॉर्डर सिक्योरिटी को हम प्रमोट कर पाएंगे। मणिपुर 390 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार के साथ, तो मणिपुर के लिए ये मामला थोड़ा ज़्यादा ही गंभीर रहा है और मणिपुर ये चाहता भी है कि सिचुएशन को इम्प्रूव कर लिया जाए। रिवा का क्वेश्चन है कि पीडीएफ कहाँ से मिलेगा इस सेशन का। रिवा, इस सेशन के लास्ट में मैं आपको एक क्यूआर कोड दूंगा जिस पर मेरे टेलीग्राम चैनल का एड्रेस होगा और आप उस क्यूआर कोड को भी स्कैन कर सकते हो, जिसके बाद आप आराम से वहीं से ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। हर दिन ये पीडीएफ वहीं पर अपलोड कर दी जाती है। ज़्यादातर बच्चे वैसे मेरे उस टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। यहाँ पर बात free movement regime की भी करते हैं। What is this free movement regime? Simply saying, ये है इंडिया और ये है म्यांमार। ब्रिटिशर्स का क्या था, उनको जो जहां से समझ में आता था बाउंड्री बना देते थे, उनको बाकी चीज़ों से मतलब होता नहीं था। तो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर एक बाउंड्री बना दी। बट रीजन बीइंग, आपको ये समझना चाहिए कि ये जो रीजन है that is the region of India and that is the region of Pakistan, sorry Myanmar. Pakistan कहाँ से आ जाएगा? आएगा, पाकिस्तान का भी नंबर आएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे जो ट्राइबल्स रहते हैं ना, वो सेम फैमिली के हैं, I will say same ethnicity के हैं। ये सेम एथनिसिटी के ट्राइबल ग्रुप इस बॉर्डर के दोनों तरफ हैं। अब आपने तो एक आर्टिफिशियल लाइन ड्रॉ कर दी, ये अलग अलग हो गए, इनका कल्चर, इनका रहन सहन, इनका बाकी का पूरा सिस्टम एक ही जैसा है। तो बाद में बातचीत शुरू हुई तो हमने बोला कि ठीक है, थोड़ा बहुत मूवमेंट हम लोग अलाउ करेंगे। लेकिन 2017 में क्या हुआ कि रोहिंग्यास का रिफ्यूजी क्राइसिस आ गया, तो हमने जो थोड़ी बहुत सहूलियतें दी जाती थी एक दूसरे को लोगों के मूवमेंट को लेकर, उसे थोड़ा सा अभी स्क्रैप कर दिया गया है। मतलब 17 में स्क्रैप किया गया, लेकिन 2018 में एक बार फिर से जो गवर्नमेंट है उसने थोड़ी सी ईज दिखाई और 2018 में गवर्नमेंट ने अपनी एक्ट ईस्ट पॉलिसी को इंप्लीमेंट करते हुए free movement regime को इंप्लीमेंट किया। What was that free movement regime? Free movement regime के तहत म्यांमार से इंडिया में और इंडिया से म्यांमार में रहने वाली जो ट्राइब्स हैं वो 16 किलोमीटर कंट्री के अंदर तक बिना किसी वीजा के एंटर कर सकते हैं। ट्राइबल्स, ट्राइबल्स ठीक है, उनका एक कनेक्शन बिल्ड रहे दूसरे ग्रुप के साथ और वो आराम से आ जा सके, इसीलिए ऐसा किया गया था। बट यू कैन अंडरस्टैंड कि इंडियन ट्राइब्स म्यांमार में और म्यांमार के ट्राइबल कम्युनिटी के लोग इंडिया में 16 किलोमीटर तक अंदर आ सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ मिल सकते हैं। इससे क्या होगा कि एक कनेक्शन बिल्ड रहेगा, उनके ट्रेडिशनल सिस्टम्स स्ट्रांग रहेंगे, उनका कल्चर रिटेन रहेगा, मेंटेन रहेगा। ब्रिटिशर्स ने 1826 में जो आर्टिफिशियल तरीके से लाइन को ड्रॉ कर दिया था, उसका ये एक छोटा सा सॉल्यूशन था। लेकिन इसके बाद प्रॉब्लम्स बढ़ने लगी। प्रॉब्लम्स क्या बढ़ी, लेट मी टेल यू। हमने उम्मीद की थी कि इससे लोकल ट्रेड इनहेंस होगा, बिजनेस इनहेंस होगा, ट्राइबल्स एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे, एथनिक और फैमिलियल टाइज और बेहतर होंगी उन ट्राइब्स के बीच में जो बॉर्डर के दोनों ओर रह रहे हैं। लो इनकम इकॉनमी इंडिया में इस रीजन में जो चल रही है वो थोड़ी सी इनहेंस हो जाएगी। लेकिन बदले में हमें क्या मिला? इलीगल इमिग्रेशन, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग, गन्स की रनिंग। ये बॉर्डर पूरी तरीके से पोरस हो चुका था। एफएमआर का इस्तेमाल म्यांमार में कई तरीके की इलीगल एक्टिविटीज को ऑपरेट करने के लिए किया गया, जैसे कि ड्रग्स की ट्रैफिकिंग और वेपन्स का ट्रेड। कई सारे इंसर्जेंट ग्रुप जो इंडिया को नुकसान पहुंचाना चाहते थे वो बड़े आराम से म्यांमार में घुसकर वहां कैंप लगा लेते हैं, वहां अपने इंसर्जेंट्स को ट्रेन करते हैं, हथियार अवेल करते हैं और उन्हें धीमे से इंडिया में भेजकर वायलेंस फैलाने की कोशिश करते हैं। ये कई सारे कारण रहे जिसके बाद हमें ऐसा लगा we need to reconsider this free movement regime. हमें इस free movement regime को वापस से कंसीडर करना होगा, हमें ऐसा महसूस होने लगा। ठीक है, इसके बाद क्या होता है, म्यांमार में मिलिट्री कू हो जाता है। ये सी ओ यू पी स्पेलिंग है इसकी, बट हम इसे पढ़ते कू हैं, और कू का मतलब होता है सैन्य विद्रोह, मिलिट्री विद्रोह। फरवरी 1 2021 को वहां पे एक मिलिट्री कू होता है, जहां पर जो आर्मी है वो सत्ता हथिया लेती है। उसके बाद वहां पे जो कुकी और चिन लोग थे उनको काफी ज्यादा प्रोसिक्यूट किया जाने लगा, और जब उन्हें प्रोसिक्यूट किया जाने लगा तो वो लोग भाग भाग के इंडिया आने लगे। India again refugee crisis face करने लगा, जैसे कि 2017 में रोहिंग्यास का हुआ करता था। मणिपुर में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ ना मेतीस का और कुकीज का, वहां पे भी मेतीस का आरोप यही था कि कुकीज की संख्या बढ़ती जा रही है इलीगल माइग्रेशन के जरिए, इस तरीके से यहाँ की पूरी सिचुएशन डिस्टेबलाइज हो रही है। अनफेंस्ड बॉर्डर को मॉनिटर कर पाना भी इतना आसान नहीं होता, टेरेन भी डिफिकल्ट है, तो कौन कहाँ से आ रहा है कहाँ से जा रहा है नहीं पता चल पाता। तो कई सारे रीजंस है जिसके बाद हम ऐसा सोच रहे थे now we need to Reconsider about this free movement regime, हमें थोड़ा सा वापस से सोचना होगा, ठीक है। तो ये तो पूरा मामला रहा free movement regime का जो हाईलाइटेड है हाल फिलहाल में। हमारा अगला आर्टिकल आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने अनाउंस किया कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में जिसमें छह लोग होते हैं उसमें पाँच एक से डिसीजन आया है और पाँच एक से ये डिसीजन ये कहता है कि जो रेपो रेट है हम उसे 6.5% पर मेंटेन करेंगे, जबकि लोग उम्मीद ये कर रहे थे कि हो सकता है रेपो रेट को कम कर दिया जाए। अब इन्होंने रेपो रेट को कम क्यों नहीं किया, ये सवाल बनता है। और सवाल ये है कि अभी जो आरबीआई है वो अकोमोडेटिव पॉलिसी ऑप्ट कर रही है, सिंपली मींस मतलब अकोमोडेटिव पॉलिसी को विड्रॉ कर रही है। इसका मतलब ये है कि इन्फ्लेशन को हमें कम करना है और उसे फोर परसेंट पर लेकर आना है, ठीक है। हमें पता है कि एमपीसी के पास जो टारगेट है इन्फ्लेशन को मेंटेन करने का, that is four percent plus minus two. It simply means कि आप इन्फ्लेशन को चार परसेंट पर टिकाओ, दो परसेंट ऊपर दो परसेंट नीचे चलेगा, लेकिन टारगेट ये रहता है कि चार परसेंट पर इन्फ्लेशन को टिकाया जाए। अब देखो इन्फ्लेशन कैसे बढ़ता है ये समझो, और रेपो रेट क्या है, जैसा कि यश का पूछना है। रेपो रेट क्या होता है? देखो आरबीआई एक बड़ा भाई है जिसके पास ना खूब सारे पैसे हैं और इसके कई सारे छोटे-छोटे भाई हैं, यानी कि कई सारे छोटे-छोटे बैंक्स हैं। तो अभी जो छोटे-छोटे बैंक्स हैं ना, इनको पैसा चाहिए होता है। तो जब इनको पैसा चाहिए होता है तो ये आरबीआई से पैसा मांगते हैं। तो आरबीआई बोलती है ठीक है भाई साहब, हम आपको पैसा दे देंगे, हमारे पास खूब सारा है, हमारे पास नहीं रहेगा तो हम छाप लेंगे। खैर पैसे छापने के अलग इक्वेशंस होते हैं, कभी चर्चा होगी। अभी के लिए आरबीआई जो है वो छोटे-छोटे जो बैंक्स हैं उनको पैसे उधार देती है, और जब वो पैसे उधार देती है ना तो वो एक ब्याज लेती है इन बैंक से, छोटे भाइयों से ब्याज ना, तो एक ब्याज लेती है, यानी कि एक इंटरेस्ट रेट लेती है। और ये जो इंटरेस्ट रेट इन बैंक से आरबीआई वसूलती है ना, इसे ही रेपो रेट कहा जाता है। इसी इंटरेस्ट को रेपो रेट कहा जाता है, मतलब वो रेट जिस पर ये बैंक्स आरबीआई से पैसा उधार ले सकते हैं और जो इंटरेस्ट उनको चुकाना होता है दैट इज रेपो रेट. चलो रेपो रेट तो आपने समझ लिया। अब रेपो रेट का देखो इंपैक्ट क्या होता है। अगर रेपो रेट ज्यादा है यानी कि ब्याज ज्यादा है तो बैंक कम उधार लेंगे, ठीक है, लेकिन अगर ब्याज कम है तो बैंक ज्यादा उधार लेंगे। सिंपली सेइंग यहां पर अगर रेपो रेट 6.5% है और लोग कह रहे थे कि रेपो रेट हो सकता है कम हो जाए, अगर रेपो रेट कम हो जाता तो ये बैंक ज्यादा उधार लेना शुरू कर देते आरबीआई से, लेकिन आरबीआई ने रेपो रेट कम ही नहीं किया। उसने बोला ना ना ना, आपको हम ज्यादा उधार देंगे ही नहीं। अब अगर बैंक ने आरबीआई से ज्यादा उधार लिया तो क्या होगा? अगर बैंक ने आरबीआई से ज्यादा उधार लिया तो बैंक ज्यादा लोन देगा आम जनता को। जब आम जनता के पास यानी कि कॉमन मैन के पास खूब सारे पैसे आ जाएंगे in the form of loan, simply saying कि मार्केट में खूब सारे पैसे आ जाएंगे। तो जब मार्केट में खूब सारे पैसे आ जाएंगे तो लोग ज्यादा खर्च करेंगे, और लोग ज्यादा खर्च करेंगे तो सप्लाई बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी और सप्लाई घटेगी। ऐसे केस में इन्फ्लेशन आ जाता है। इन्फ्लेशन you know महंगाई।
तो जब मार्केट में ज्यादा पैसे होते हैं ना तो उससे इन्फ्लेशन आता है। मनी सप्लाई जब मार्केट में बढ़ जाती है तो उससे इन्फ्लेशन आ जाता है। तो मनी सप्लाई को कंट्रोल करने का एक टूल है रेपो रेट। अगर आपको मनी सप्लाई को मार्केट में कंट्रोल करना है तो वो ब्याज जिस पर बैंक पैसा लेते हैं उसको बढ़ा दो, तो बैंक पैसा ले नहीं पाएंगे, लोन दे नहीं पाएंगे और मार्केट में पैसे की कमी होगी, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा। और यही कारण रहा कि यहां पर अकोमोडेटिव पॉलिसी को विड्रॉ किया गया और रेपो रेट को 6.5 पर मेंटेन किया गया, ताकि बैंक्स के लिए आरबीआई से पैसा लेना थोड़ा मुश्किल हो और वो लोन्स थोड़े कम दें और मार्केट में इन्फ्लेशन थोड़ा कंट्रोल रहे। तो ये तो फंडामेंटल्स रहे, these were the fundamentals. कुछ और बेसिक बातें और पॉलिसीज के बारे में मैं आपको बताता हूं। आरबीआई ने ये बोला कि जो जीडीपी ग्रोथ है वो 2023-24 में तो 7.3% की रही, लेकिन 2024-25 में इसके 7% जाने की प्रोबेबिलिटी है। समर 2022 के बाद ही जो इन्फ्लेशन है वो थोड़ा बढ़ा रहा, हमें इसे 4% पर टिकाना है और इसके लिए हम प्रयास करेंगे, इसके लिए हम प्रयास करेंगे, ठीक है। जो इन्फ्लेशन है, जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल करना एक फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव रहा इस पूरी मॉनेटरी पॉलिसी का। सीपीआई इन्फ्लेशन 2024-25 में 4.5% रहने वाला है। बैंक्स और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशंस यानी कि एनबीएफसीज दोनों ने ही अपनी बेहतर फाइनेंशियल हेल्थ को पोर्ट्रे किया है या दिखाया है। आरबीआई रेगुलेटरी मेजर्स ले रही है ताकि यहां पर सिचुएशन को थोड़ा सा इंप्रूव किया जा सके। वी आर मेकिंग एफर्ट्स ताकि सिचुएशन थोड़ी बहुत इंप्रूव हो सके फाइनेंशियली। अब एक सवाल आता है यहां पर, ये भला मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? देखो, इकोनॉमी को कंट्रोल करने के दोनों लोग प्रयास करते हैं, जैसे कि हमारी गवर्नमेंट भी और हमारी आरबीआई भी अंडर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। तो जब सरकार इकोनॉमी को कंट्रोल करती है पॉलिसीज बनाकर तो उसको फिस्कल पॉलिसी कहते हैं, लेकिन जब आरबीआई पॉलिसी बनाकर हमारी इकोनॉमी को कंट्रोल करती है तो उसको मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी एक मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी है जिसका इस्तेमाल आरबीआई करती है, अब एमपीसी यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी करती है, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि हम मनी सप्लाई और इंटरेस्ट रेट को कंट्रोल करें ताकि हम इंडिया में इन्फ्लेशन, कंजम्पशन, इकोनॉमिक ग्रोथ और मार्केट में लिक्विडिटी, पैसे की लिक्विडिटी या सप्लाई, उसको मेंटेन कर सकें। मॉनेटरी पॉलिसी जो इंडिया की है उसे आरबीआई फॉर्मुलेट करती है और इसका एम होता है कि मनी सप्लाई को कंट्रोल किया जाए जिससे कि हम बाकी के सिस्टम्स को अवेल कर सकें।
ना दो तरीके की पॉलिसीज ऑप्ट की जाती हैं आरबीआई के द्वारा। एक को बोलते हैं एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी, जिसे हम अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी भी बोलते हैं। इसमें हम मनी सप्लाई बढ़ाते हैं, मतलब हम चाहते हैं कि मार्केट में ज्यादा पैसा जाए, क्योंकि ज्यादा पैसा जाएगा तो लोगों के पास ज्यादा पैसा होगा, ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा, इकोनॉमी ग्रो करेगी, बट उसके साथ ही इन्फ्लेशन आता है। जब मार्केट में ज्यादा पैसा होता है तो ग्रोथ भी आती है, इन्फ्लेशन भी आता है। अगर मार्केट में ज्यादा पैसा आपने डालना है तो आप रेपो रेट को कम कर दो, आप रेपो रेट को कम कर दो, बैंक ज्यादा लोन लेना शुरू करेंगे, मार्केट में ज्यादा पैसा चला जाएगा। लेकिन इसके ऑपोजिट कॉन्ट्रैक्शनरी या टाइट मॉनेटरी पॉलिसी को ऑप्ट किया जाता है। इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि मार्केट में पैसे को कम भेजा जाए और इसके लिए रिवर्स रेपो रेट को रेपो रेट को बढ़ा दिया जाता है, रेपो रेट को यहाँ पे बढ़ा दिया जाता है। तो दो तरीके की policies monetary policy committee opt करती है। खैर चलिए, ये तो आरबीआई की बात हो गई, एमपीसी की भी बात हो गई। हमारा अगला आर्टिकल nasa के पेस सैटेलाइट के बारे में है। nasa ने अभी हाल ही में एनवायरमेंटल रिसर्च के पर्पज से पेस सैटेलाइट को लॉन्च किया। पेस का फुल फॉर्म देखिए, प्लैंकटन, एरोसॉल, क्लाउड और ओशन इकोसिस्टम। इन चारों को ऑब्जर्व या स्टडी करने के पर्पज से ये पेस सैटेलाइट लॉन्च की गई है। इसे 8 फरवरी 2024 को लॉन्च किया गया था स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट से। ये दस साढ़े दस फीट लंबा है, 3.2 मीटर लॉन्ग है, that is not very significant. Objective क्या है? ऑब्जेक्टिव ये है कि ये ओशनिक फाइटोप्लैंक्टन्स के ब्लूम को स्टडी करेंगे, एरोसॉल्स को स्टडी करेंगे। एरोसॉल्स छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो कई दफा न्यूक्लियस का काम करते हैं जिसमें क्लाउड का फॉर्मेशन होता है। प्लैंकटन्स क्या होते हैं? देखो प्लैंकटन्स जो होते हैं ना वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बहुत छोटे-छोटे होते हैं। अभी दो तरीके के हो सकते हैं, जू प्लैंकटन्स ये ऑर्गेनिजम्स होते हैं और फाइटोप्लैंक्टन्स ये प्लांट होते हैं। तो प्लैंकटन्स छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये प्लांट भी हो सकते हैं और मतलब you can see living organism भी हो सकते हैं। तो जू प्लैंकटन्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं और फाइटोप्लैंक्टन्स प्लांट्स होते हैं। तो जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं ना, जो आप कह रहे हो फाइटो का मतलब ही फाइटो रिप्रेजेंट ही करता है प्लांट्स को, तो लगभग 420 मील की हाइट पर यानी कि छह सौ सिक्स सेवेंटी सेवन किलोमीटर की हाइट पर अर्थ से इसको हमने स्टेबलाइज किया है और ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से भी ऊंचाई पर है। प्राइमरी मिशन होगा कि हम ओशन की हेल्थ को स्टडी करें, फाइटोप्लैंक्टन कम्युनिटीज को स्टडी करें और एनालाइज करें कि किस तरीके से एरोसॉल्स जो क्लाउड का फॉर्मेशन है उसको इंपैक्ट कर रहे हैं। इसमें दो इंस्ट्रूमेंट लगाए गए हैं, एक है ओशन कलर इंस्ट्रूमेंट यानी कि ओसीआई, जो देखेगा कि ओशन के डायनेमिक्स कैसे चेंज हो रहे हैं। दूसरा है मल्टी एंगल पोलरीमीटर। पोलरीमीटर मैंने आपको कई दफा बताया कि एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो मल्टीपल सोर्सेस से आ रही लाइट को या मल्टीपल साइड से आ रही लाइट को पोलराइज करके एक सिंगल फ्रेम लाइट में कन्वर्ट करता है, जिससे ये आइडेंटिफाई कर पाना बड़ा आसान हो जाता है कि लाइट आ कहाँ से रहा है, उसका सोर्स क्या है। ठीक है, तो ऐसे पोलरीमीटर इंस्ट्रूमेंट आपको कई सारे सैटेलाइट्स में देखने को मिलते हैं, अक्सर न्यूज में आते रहते हैं पोलरीमीटर्स। तो सन की लाइट का पोलराइजेशन करेंगे और एनालाइज करेंगे एटमॉस्फेयर को, ओशनिक कंडीशन को। फाइटोप्लैंक्टन का बड़े इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इनको स्टडी करना भी जरूरी है। फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं वो एक्वेटिक फूड वेब में बहुत बेसिक, बहुत बेस पे आते हैं, फाउंडेशन है उसका, क्योंकि इन्हीं छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स खाते हैं। ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं और मरीन इकोसिस्टम और कार्बन साइकिल के लिए बड़े ज़रूरी होते हैं। तो इनकी स्टडी ऑफ कोर्स हमारे लिए ज़रूरी हो जाती है। गोइंग अहेड, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट के बारे में है। हाल ही में हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने best wishes the the energy and resource institute यानी कि टेरी को, क्योंकि उन्होंने ट्वेंटी थर्ड एडिशन अभी ऑर्गेनाइज करवाया है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट का। इसके तहत इंडिया एक ग्लोबल फोर्स बन रहा है जो कि क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट लड़ने में दुनिया की मदद कर रहा है। आप अक्सर सुनते हो ना कि फिनलैंड का या स्वीडन का ये ऑर्गेनाइजेशन है जो ये समिट ऑर्गेनाइज करवाता है। हम लोग ऐसे पढ़ते और सुनते रहते हैं। तो मन में ख्याल आता है क्या इंडिया में ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है क्या जो कि दुनिया भर के लिए समिट्स ऑर्गेनाइज करवाता हो? तो ऐसा कतई नहीं है, हमारे यहाँ भी है। तो हमारे यहाँ ये काम थोड़ा बहुत टेरी करता है। टेरी 2001 से ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए एफर्ट्स कर रहा है और उसके बाद से ही उन्होंने इस समिट को ऑर्गेनाइज करना शुरू किया था, जहां पर ये ग्लोबल कम्युनिटी को इकट्ठा करते हैं, स्पेसिफिकली ग्लोबल साउथ। ये एक इंटरनेशनल समिट होती है, इंटरनेशनल समिट होती है। इसका जो ट्वेंटी थर्ड एडिशन रहा, इसकी थीम रही leadership for the sustainable development and climate justice. अब यहां पर आप समझिए क्या है ये TERI, the energy and resource institute. TERI एक थिंक टैंक है जो पॉलिसी फॉर्मेशन में मदद करता है। जो टेरी है ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट की रिसर्च के लिए इंडिया में काफी लंबे टाइम से काम कर रहा है। ये इंडिपेंडेंट तरीके से काम करता है, गवर्नमेंट से एसोसिएटेड नहीं है। रिसर्च, पॉलिसी, कंसल्टेंसी और सर्विस इंप्लीमेंटेशन में इनका की रोल रहता है। 1974 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तब ये एनर्जी इंफॉर्मेशन सेंटर की तरह काम करते थे, जानकारी देते थे कि इंडिया में जो एनर्जी का स्टेटस है वो क्या है। लेकिन फिर क्या होता है कि इन्होंने 1982 ऑनवर्ड्स एनर्जी इफिशियंसी के ऊपर काम करना शुरू कर दिया। साथ ही काम शुरू हो गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर भी।
फोकस एरिया रहता है रिसोर्स एफिशिएंसी को प्रमोट करना, सस्टेनेबल प्रैक्टिस को एनहेंस करना और एनवायरमेंटल और क्लाइमेट इंपैक्ट को मिटिगेट करना। हेडक्वार्टर्ड है न्यू दिल्ली में। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला आर्टिकल है car t cell therapy के बारे में। पहला कमर्शियल पेशेंट जिसने पैसे देकर car t cell therapy करवाई, <clears throat> सॉरी, वो कैंसर फ्री हो चुका है। मतलब car t cell therapy जिसके बारे में खूब सारी बातें होती थी कि ये कैंसर को सही कर सकता है, उसने वास्तव में एक पेशेंट को सही कर दिया है। आपको समझना होगा कि car t cell therapy क्या है। सबसे पहले तो अक्टूबर 2023 में इंडिया में car t cell therapy को अप्रूव कर दिया गया और लगभग 15 ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जहां पर इंडिया में CAR T cell therapy available है। Drug controller general of India ने अप्रूव किया चेमरिक एंटीजन रिसेप्टर यानी कि car t cell therapy को, और इंडिया में जो car t cell therapy इस्तेमाल की जा रही है उसका नाम नेक्स्ट कार 19 है। नेक्स्ट कार 19 लगभग 30 हॉस्पिटल्स में, नॉट 15, 30 हॉस्पिटल्स में इंडिया के लगभग 10 शहरों में अवेलेबल है। 15 साल से अधिक उम्र का कोई भी पेशेंट जो बी सेल कैंसर से प्रभावित है, ये एक इम्यून सिस्टम सेल होता है, वो car t cell therapy ले सकता है। यश का कहना है कि क्या हम इसमें कार का इस्तेमाल करते हैं और कार के जरिए हम कैंसर सही कर देते हैं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, हम इसमें कार का इस्तेमाल नहीं करते। इसमें जिस कार का इस्तेमाल होता है वो एक डिफरेंट कार है। वो कैसे डिफरेंट कार है वो मैं आपको बताता हूं। थोड़ा सा फंडामेंटल आपको यहां पे समझना पड़ेगा, आप फंडामेंटल समझोगे तभी बात बन पाएगी। आओ आपको समझाता हूं। समझो, हमारी बॉडी में एक इम्यून सिस्टम होता है हमारा, और जो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम है उसको एक काम दिया गया है, और काम यह है कि आप हमारी बॉडी को किसी भी खराब सेल से, टिश्यू से बचाओ। अगर वो डैमेज्ड है तो उसको खत्म करो। अब अगर हमारे सेल को या हमारे इम्यून सिस्टम को यह पता चल गया ना कि हमारी बॉडी में कोई कैंसरस सेल आ गई है, जो ये कैंसरस सेल्स होते हैं या कैंसर के जो भी टिश्यूज होते हैं ना, उन पे ऐसे रिसेप्टर्स लगे होते हैं। आपने कोरोना को भी देखा होगा। अब हमारा इम्यून सिस्टम हमें इस तरीके की कैंसरस सेल से, हम इसको क्या बोलते हैं, ये है कैंसर सेल, ये है कैंसर सेल। तो ऐसी कैंसर सेल से बचाने के लिए हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो क्या करता है, हमारा इम्यून सिस्टम इसके लिए टी सेल्स जनरेट करता है। ये टी सेल्स निकालता है, इन सेल्स को टी सेल कहा जाता है। ये बहुत ही नेचुरल सा प्रोसेस है, दैट इज टी सेल. तो ये क्या है, ये है टी सेल।
टी सेल का काम ही क्या है? टी सेल का काम है कि ये टी सेल यहाँ पर जाए और ये जो ग्रीन कलर वाला रिसेप्टर है ये इस रेड कलर वाले रिसेप्टर से कनेक्ट कर ले और कनेक्ट करके इस कैंसर वाली सेल को मार दे। ये बहुत ही कॉमन सी प्रक्रिया है और यही तो काम है ना हमारे इम्यून सिस्टम का, हमें इस तरीके की हार्मफुल सेल से बचाना, और वो यही करते भी हैं। लेकिन ये कैंसर की सेल्स बड़ी शरारती होती हैं, ये बड़े चालाक होते हैं। इनको पता है कि जब ये हमारी बॉडी में जाएँगे तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो टी सेल्स भेज के इनको मार देगा। तो ये खुद को इन टी सेल्स से बचाते हैं और इन टी सेल्स से बचाने के लिए ये बड़ी चालाकी करते हैं। बड़ी चालाकी करने का मतलब ये है कि ये कैंसर वाले सेल खुद को ऐसे दिखाएँगे जैसे ये हेल्दी सेल है, खुद को हेल्दी सेल की तरह छुपाना शुरू कर देते हैं। या फिर ये और चालाकी करते हैं, जैसे प्रोटीन के स्पाइक्स इनके ऊपर निकले होते हैं, ये खूब सारे स्पाइक्स ऐसे जनरेट कर लेते हैं और जब ये खूब सारे स्पाइक्स जनरेट कर लेते हैं ना, तो फिर ये जो हमारा टी सेल है हमारे इम्यून सिस्टम का, वो इनको मार ही नहीं पाता। ये कई तरीके की चालाकियाँ करते हैं हमारे इम्यून सिस्टम के टी सेल से बचने के लिए और इसके जरिए ये बच भी जाते हैं, तो बड़ी परेशानी हो जाती है। लेकिन हमारे डॉक्टर्स कहते हैं रुको जरा, थम जाओ, बताते हैं अभी तुमको। तो वो क्या करते हैं, वो हमारी बॉडी के टी सेल्स को निकाल के बाहर लैब में लेकर आते हैं। हम अपनी बॉडी के टी सेल्स को निकाल के लैब में लेकर आते हैं। लैब में हम उसमें थोड़ा बहुत बदलाव करते हैं और इस टी सेल में जो हम बदलाव करते हैं, हम इसमें कुछ एडिशनल एंटीजन रिसेप्टर्स लगा देते हैं, एंटीजन रिसेप्टर्स, और इसे हम कहते हैं चिमेरिक एंटीजन रिसेप्टर्स। तो हम इस हरे वाले सेल को निकाल के लैब में लेकर आएँगे और लैब में हम इन्हें कुछ और हथियार देंगे, बोलेंगे कि ये कैंसर वाले सेल ना बड़े शरारती हैं, आपको थोड़ा और बेटर इक्विप करना होगा हमको। तो हम इनको लैब में लेकर आएँगे और इनमें कुछ और रिसेप्टर्स ऐड कर देंगे, बोलेंगे हम आपको और बढ़िया तरीके से तैयार करते हैं। तो हम इनमें कुछ और रिसेप्टर्स ऐड कर देंगे। कुछ और रिसेप्टर्स ऐड करने का मतलब ये है कि यहाँ पर हम इनके पास कुछ और ऐसे स्पाइक्स ऐड कर देंगे और अब हमारा जो ये टी सेल है ना, ये बन गया कार टी सेल। जो पहले टी सेल हुआ करता था, इसने अब एक नया अवतार ले लिया और इसका जो नया अवतार है उसमें ये चिमेरिक एंटीजन रिसेप्टर्स के साथ आया है और टी सेल अब बन चुका है कार टी सेल। और अब ये कार टी सेल हमला करेगा वापस से इन कैंसरस सेल के पास, बोलेगा अच्छा तुम्हारे पास ज्यादा स्पाइक्स हैं, कोई बात नहीं, हम भी नई स्पाइक्स लेकर आए हैं, अब हम तुम्हें जान से मार देंगे। तो हमारी बॉडी का टी सेल जो कार टी सेल में कन्वर्ट हो चुका है वो कैंसर की सेल्स को मार देगा और इस तरीके से हम कैंसर से बच जाएँगे।
यही पूरी प्रक्रिया है जिसे, यही पूरी थेरेपी है जिसे हम car t cell therapy कहते हैं। मैंने बहुत ही आसान भाषा में समझाना चाहा है, उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। car t cell therapy एक नोवेल इम्यूनोथेरेपी टेक्निक है जिसमें हम बॉडी के इम्यून सिस्टम का ही इस्तेमाल करते हैं कैंसर को मारने के लिए, यानी कि टी सेल्स का। टी सेल हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम का ही तो पार्ट है ना। इसके लिए कई सारी कंपनीज हैं जिन्होंने मिलकर काम किया है, जैसे इम्यूनो एसीटी, आईआईटी बॉम्बे, इसके अलावा टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल, इन सभी लोगों ने मिलकर जो इंडिया की car t cell therapy है इसको डेवलप किया है और ये इंडिया में अब लोगों की जान बचाने के लिए तैयार है। टी सेल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, लैब में लेकर जाते हैं, जेनेटिकली अल्टर करके उसमें रिसेप्टर्स ऐड करते हैं और इस रिसेप्टर्स को चेमरिक एंटीजन रिसेप्टर यानी कि कार कहते हैं। ठीक है, और इस तरीके से ये बन गया car t cell therapy. ठीक है, सो यहां पर इसका जो इफेक्ट होता है ये काफी बेहतर है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर देता है और जो इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं उन्हें डैमेज करना शुरू कर देता है। ये केमोथेरेपी या बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन जो बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है कैंसर से बचाने के लिए, उसके कंपैरिजन में कई गुना ज्यादा कारगर है। ये ट्रीटमेंट कॉस्ट को रिड्यूस करता है अगर इसे इंडिया में डेवलप किया जाए तो। हालांकि मैं आपको बता दूं कि car T cell therapy India में अभी भी बहुत महंगी है। अगर आप यूरोपियन कंट्रीज में जाते हैं तो car t cell therapy के लिए आपको 4 से 5 करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। मतलब इंडियन तो सोच भी नहीं सकते कि वो car t cell therapy लेंगे। लेकिन अगर आप इंडिया में भी जाते हैं तो इंडिया में भी car t cell therapy में 30 से 40 लाख रुपए लग रहे हैं। अभी मैं प्रेजेंट की बात कर रहा हूं, अभी एक नई टेक्नोलॉजी है कैंसर को सही करने के लिए, नई तकनीक है, लेकिन फिर भी इसमें देखो 30 से 40 लाख रुपए तो अभी भी इंडिया में खर्च हो ही रहे हैं। ठीक है, बट अगर इसकी सक्सेस रेट देखें तो ठीक ठाक है। सो सो ये बात तो समझ में आ गया। चलिए, तो ये नई टेक्नोलॉजीज के ऊपर यूपीएससी क्वेश्चन पूछती रहती है। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो kilkari programme के बारे में है। kilkari programme एक अवेयरनेस प्रोग्राम है, इस जिसे अभी आ, मोबाइल हेल्थ इनिशिएटिव के तहत शुरू किया गया है। किलकारी समझते हो, जो बच्चा ना, बच्चा जो अपनी आवाज निकालता है, गर्गल करता है, उसको किलकारी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, सपोज करो कि एक जो माँ है वो गर्भवती है और उनका डेटा गवर्नमेंट के पास पहुंच गया, तो उन्हें समय समय पे ऑडियो मैसेजेस भेजे जाएंगे आई आईवीआरएस के तहत, न केवल उनके पास बल्कि उनकी फैमिली के सभी मेंबर्स के पास उनके कॉन्टैक्ट नंबर ले लिए जाएंगे। उनको बताया जाएगा 72 ऑडियो मैसेजेस के जरिए कि उन्हें मां की देखभाल कैसे करनी है, जो बच्चा आएगा उसकी देखभाल कैसे करनी है। इससे जो रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ है हम उसे इनहेंस कर पाएंगे। तो ये तो बेसिक सी बात है kilkari programme के बारे में, आप मेंस वगैरह में चाहो तो कोट कर सकते हो। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो sulphur-coated urea के बारे में है। हम यूरिया को थोड़ा सा बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने के एफर्ट्स कर रहे हैं। हमें पता है कि हमें केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है हमारी प्रोडक्टिविटी को इनहेंस करने के लिए, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास कॉमन है। नाइट्रोजन अपटेक इंडिया में जो हम यूरिया के जरिए देते हैं फसलों को, वो बहुत कम है, केवल 10 से 15%। देखो यहाँ पर हमारे यहाँ जो यूरिया की एफिशिएंसी है वो 30 से 40% की ही है। अराउंड 70 से 80% यूरिया या नाइट्रोजन हमारी फसलों में यूरिया से बर्बाद हो जाता है और वो इन्वायरमेंट को लॉस पहुंचाता है। अगर हम उस यूरिया के ऊपर सल्फर को कोट कर दें तो ये कहा जा रहा है कि यूरिया की 10 से 15% एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। प्राइस भी कॉम्पिटिटिव ही रहेगा नॉर्मल यूरिया जैसा ही, और फील्ड ट्रायल्स थोड़े और बेहतर करने होंगे ताकि हम समझ पाएं कि बेटर काम करेगा या नहीं। नाइट्रोजन बहुत जरूरी है हमारी फसलों के लिए, ये हमारी यील्ड को बढ़ाता है और प्रोडक्टिविटी को एनहेंस करता है। अगर हम नाइट्रोजन इंटेक की बात करते हैं, यूरिया जिसमें नाइट्रोजन होता है, हमारी फसलें उसका 35 टू 40% ही ले पाती हैं। अराउंड अगर आप दू-, दूसरे देशों में जाते हैं तो 80% नाइट्रोजन का इंटेक होता है फर्टिलाइजर से, हमारे यहाँ वो नहीं हो पाता। तो इस नाइट्रोजन के इम्बैलेंस को मेंटेन करने के लिए हम कई तरीके इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि हमने नीम कोटेड यूरिया लिया जो कि यूरिया में नाइट्रोजन इंटेक को बढ़ा रहा था। पीएम प्रणाम, ये इंसेंटिव देता है स्टेट्स को कि वो केमिकल फर्टिलाइजर्स रिड्यूस करें, और एससीयू यानी कि sulphur-coated urea भी इसी दिशा में एक कदम है। ठीक है, लास्ट सेशन मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, ये amber box, blue box, green box, answer भी बोल ही दिया था, डब्ल्यू टी ओ एफ से एसोसिएटेड है, लेकिन आज का आंसर नहीं बोलूंगा मैं। आपने बताना है 2020 का क्वेश्चन है केमिकल फर्टिलाइजर्स को लेकर। एट प्रेजेंट जो रिटेल प्राइस है केमिकल फर्टिलाइजर का वो मार्केट ड्रिवन है, इसे गवर्नमेंट एडमिनिस्टर नहीं करती। दूसरा कि अमोनिया जो कि यूरिया का एक इनपुट है, इसे नेचुरल गैस से प्रोड्यूस किया जाता है। तीसरा सल्फर, ये एक रॉ मटेरियल है जो फॉस्फोरिक एसिड फर्टिलाइजर है के लिए इस्तेमाल होता है और ये ऑयल रिफाइनरीज का बाई प्रोडक्ट है। आपने बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है कौन सा नहीं। आप देखो इस तरीके की चीजों के ऊपर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ ही लेती है। ठीक है, नाउ इस क्वेश्चन को आंसर करिएगा कमेंट बॉक्स में। आपको इस सेशन की पीडीएफ मिलेगी मेरे टेलीग्राम चैनल पे। ठीक है, इसे स्कैन करके आप मेरे टेलीग्राम चैनल तक जा सकते हो, बाकी आप ये एड्रेस भी टाइप कर सकते हो और वहां पर मैं ये पीडीएफ अपडेट कर दूंगा, उसे लेकर आपको रिवाइज करना है। हर दिन की तरह मैप भी इस क्वेश्चन लास्ट में, ये है अफ्रीका का मैप और यहाँ पर ये जो हाईलाइटेड कंट्री है इसका नाम क्या है आपने बताना है और इसकी कैपिटल भी कमेंट बॉक्स में मेंशन करनी है। इसी के साथ हमारा आज का ये सेशन एंड होता है। मिलेंगे आपसे कल के सेशन में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।